दोस्तों आपका फिल्मी मेडिया चैनल में स्वागत है इस वीडियो में हम बात करने वाले है आमेर खान स्टारर फिल्म राजा हिंदुस्तानी और सनी दे उल स्टारर फिल्म चीत के लाइफ टाइम बॉक्स ओफिस कलेक्शन और उनके कमपरिजन के बारे में और साथ मैं जानेगे कि किस मूवी ने ज्यादा कमाई की थी उससे पहले दोस्तों अगर आप फिल्मी मेडिया चैनल पर पहली बार आए हो तो फिल्मी मेडिया चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइप भी कर दीजिए दोस्तों वीडियो को स्किप न करें, वीडियो को अंतब जरूर देखें तो दोस्तों बिना टाइम गास्ट किये वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं सनी देवल और करिश्मा का पूर स्टारर फिल्म जीत की बॉक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में दोस्तों आपको बता दूं कि इस मूवी में सनी देवल और करिश्मा कपूर के अलावा सल्मान खान, अम्रीश पूरी, आलोपनात और तब्बू भी अहम रोल में हैं सनी देवल और करिश्मा कपूर स्टार और ये फिल्म 23 अगस्ट सन 1996 को रिलीज हुई थी ये एक आक्शन थ्रिलर मूवी हैं, इस मूवी का निर्देशन राजकमवर ने की थी जीत मूवी की बजट की बात करें तो इस मूवी की बजट 6 करोर रुपे रही थी फिल्म के कलेक्शन की बात करें तो सनी देवल और करिश्मा कपूर की ये फिल्म पहले दिन 80 लाख रुपे की कमाई कर ओपनिंग ली थी अगर बात करें इस मूवी के पहले बीक के कलेक्शन के बारे में तो सनी देवल और करश्मा कापूर की ये फिल्म पहले बीक में 4,34,000,000 रुपए की शानदार कमाई की थी वहीं अगर बात करें इस मूवी के Lifetime Indianate Collection के बारे में तो जीत मूवी का Lifetime Indianate Collection 16 करोड 44 लाख रुपे रहा था अगर बात करें फिल्म के World Divide Box Office Collection के बारे में तो इस मूवी का World Divide Bros Collection 28 करोड 79 लाख रुपे रहा था अगर Overseas Collection की बात करें तो ये मूवी Overseas में 1 करोड 49 लाख रुपे की कमाई की थी जबकि इस मूवी की India Gross Collection 27 करोड 30 लाख रुपे रहा था तो दोस्तों इस तरह से सनी देवल और करिश्मा का पूर्थी इस फिल्म को दर्शकों ने खूप पसंद किया और ये फिल्म Box Office पर सुपर हिट रही थी दोस्तों अब बात कर लेते हैं आमिर खान और करिश्मा का पूर्थ स्टारर फिल्म राजा हिंदुस्तानी के Box Office Collection के बारे में दोस्तों आपको बता दूं कि आमिर खान और करिश्मा का पूर्थ स्टारर ये फिल्म 15 नवंबर सन 1996 को रिलीज हुई थी ये एक romantic drama movie है इस movie का निर्देशन धर्मेश दर्शने की थी आमिर खान के फिल्म राजा हिंदुस्तानी की बजट की बात करे तो इस फिल्म की बजट लगभग 6 करोड रुपे था फिल्म की collection की बात करें तो आमिर खान और करिश्मा का पूर्थ की ये फिल्म पहले दिन 6 लाग रुपे की जबरदस्त कमाई का रोपनिंग ली थी अगर बात करें इस मूवी के पहले बीक के कलेक्शन के बारे में तो आमिर खान की ये फिल्म पहले बीक में 3 करोड 75 लाख रुपए की शांदार कमाई की थी वहीं अगर बात करें इस मूवी के Lifetime Indiana Collection के बारे में तो राजा हिंदुस्तानी मूवी का Lifetime Indiana Collection 43 करोड 20 लाख रुपे रहा था अगर बात करें फिल्म के World Divide Box Office Collection के बारे में तो इस मूवी का World Divide Bros Collection 76 करोड 30 लाख रुपे रही थी अगर Overseas Collection की बात करें तो ये मूवी Overseas में 15 करोड 90 लाख रुपे के जबर दस्त कमाई की थी जबकि इस मूवी की India Gross Collection 7 करोड 48 लाख रुपे रहा था तो दोस्तों इस तरह से आमिर खान और करिश्मा का पूर्टी इस फिल्म को दर्शकों ने खुब पसंद किया और ये फिल्म वॉक्स ओफिस पर All Time Blockbuster रही थी दोस्तों आपको बता दूं कि आमिर खान और करश्मा कापुर्थी इस फिल्म की गाने खुब पॉपुलर हुए थे इस मूवी की गानों को आज भी लोग सुनना पसंग करते हैं तो दोस्तों इस तरह से आमेर खान के फिल्म राजा हिंदुस्तानी सनीदि emba के फिल्म चीट से अधिक कमाई करने में सफल रही थी दोस्तों अगर आपने दोनों मूवी देखी हो तो आप हमें कमेंट करके बताए कि आपको इन दोनों में से कौन सी मूवी ज्यादा अच्छी लगी दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही उमीद करती हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करें, शेर करें और दोस्तों नए वपुराने फिल्मों के बॉक्स अफिस रिपोर्ट जानने के लिए फिल्मी मीडिया चैनल को सबसक्राइब करें दोस्तों वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद